आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं निलेश कुमार। तो आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं यह बेहद ही महत्वपूर्ण अपडेट है, जो कि बिहार के सभी विश्वविद्यालय में यह जो है वह लागू हो चुका है और अब जो आपको ग्रेजुएशन करना होगा वह चार वर्ष का हो चुका है और Exam Pattern जो चेंज हुआ है इसी वर्ष से हो चुका है। मैं उनके बारे में अपडेट बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक आप लोग जरूर देखें। इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल के साथ आपको बताने वाला हूं कि ग्रेजुएशन का जो चार साल हो गया है और आपको Exam Pattern जो चेंज हुआ है उनके बारे में पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूं। सबसे पहले तो यहाँ पे देख ले, जो कि जो नया शिक्षा नीति आई हुई है उनके कारण यह Exam Pattern चेंज हो गया है। अब जो होगा चॉइस बेस्ड एग्ज़ाम के तहत जो है वह एग्ज़ाम होगा आपका, और इसी सत्र से जो है सभी विश्वविद्यालय में लागू हो गया है चार वर्ष स्नातक कोर्स। मतलब कि अब जो ग्रेजुएशन होगा आपका वह चार साल का हो गया है, जिनमें से सत्र यहाँ पे भी देख सकते हैं चार वर्ष के लिए, जो कि सत्र है तेईस से सत्ताईस के लिए भी हो चुका है। अब जो आपका सेशन होगा वह चार वर्ष का हो जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं ग्रेजुएशन के, अब जो नया शिक्षा नीति जो आई हुई है वह जो हो गया वह अब चार साल का हो गया है। और अभी मैं आपको Exam Pattern बताने वाला हूं कि कौन सा Exam Pattern आपका होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लें जो दिया गया यह Exam Pattern है, जो कि पहले दो सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम होगा वह होगा अंतर स्नातक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, और चार वर्ष में यूजी डिप्लोमा होगा, और छः वर्ष में जो दिया गया स्नातक दिया गया, और आठ वर्ष में जो है वह ऑनर्स के लिए उपलब्धियां प्राप्त होगी। तो यह दिया गया है एग्ज़ाम जो आपका लिया जाएगा, एग्ज़ाम जो पैटर्न है वह हो गया है सेमेस्टर वाइज आपका एग्ज़ाम जो है वह अब लिया जाएगा। Munger किसी भी विश्वविद्यालय में हो, बिहार के सभी विश्वविद्यालय के लिए यह सेम पैटर्न है। उसके बाद एक और पोस्ट मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, तो इनको देख ले जो पैटर्न दिया गया है, जो कि चार वर्ष यहाँ पे भी देख सकते हैं चार वर्ष के लिए हो गया है, और इसी के आधारित जो है आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। और यहाँ पे जो दिया गया नया शिक्षा नीति के कारण इतिहास के साथ साथ आप फिजिक्स सब्जेक्ट भी आप ले सकते हैं। नया जो शिक्षा नीति आई है उनमें आप हिस्ट्री के साथ आर्ट्स के साथ बीएससी भी ले सब्जेक्ट ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिया गया इतिहास और फिजिक्स भी आप इसमें ले सकते हैं, जो कि इसमें यहाँ पे दिया गया नया शिक्षा नीति जो है वह चार वर्ष का हो गया, जो कि एग्ज़ाम जो लिया जाएगा वह चॉइस बेस्ड सिस्टम एग्ज़ाम लिया जाएगा, जो कि सी बी सी एस लागू किया जाएगा। अब जो ग्रेजुएशन होगा वह चार वर्ष का होगा स्नातक, और इसका इसका जो पैटर्न है यहाँ पे दिया गया, इसको आप थोड़ा सा ध्यान से समझें, जो मैं अभी आपको बताऊंगा अच्छे से डिटेल के साथ। पहला जो दिया गया है सी बी सी एस के अंतर और कैसे समझ जो है वह कैसे होगा, तो पहला जो इसमें दिया गया पॉइंट, इनको आप थोड़ा सा देख लें।
जो सेमेस्टर वाइज जो एग्ज़ाम आपका लिया जाएगा, थोड़ा सा इनको ध्यान से देख ले। पहला जो है सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम लिया जाएगा। प्रथम वर्ष मतलब कि पहला साल जो आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा उसमें दो सेमेस्टर का एग्ज़ाम लिया जाएगा। यहाँ पे दो सेमेस्टर है जो कि चालीस क्रेडिट का होगा और दो सेमेस्टर जो दिया गया उसमें पूरा करने के लिए आपको यूजी का सर्टिफिकेट मिलेगा। तो दो प्रथम वर्ष में यूजी का आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जो कि चार वर्ष चार क्रेडिट के लिए एक वोकेशनल कोर्स भी लिया जाएगा। उसके बाद दूसरा जो कोर्स है, दूसरा दूसरा वर्ष जो होगा वह चौथे सेमेस्टर का होगा, जो कि अस्सी क्रेडिट दिया जाएगा और यूजी करने यूजी का डिप्लोमा भी इसमें उपलब्धि होगा। अब तीसरा सेमेस्टर जो है वह है 120 का क्रेडिट होगा। उसके बाद आपको यूजी का सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, डिग्री मिलेगा। इसके साथ जो है तीन वर्ष के लिए पढ़ाई छोड़कर छोड़ सकते हैं। तो इसके बीच भी आप इसके दौरान जो है आप अगर पढ़ाई छोड़ना चाहते हैं तो पढ़ाई भी छोड़ सकते हैं और तीन वर्ष के अंतर नामांकन लेना होगा। तीन ही मतलब छोड़ने के बाद भी आपको नामांकन भी लेना होगा। और चौथा वर्ष जो इसमें दिया गया है वह है आठवें सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा, जो कि एक सौ अस्सी क्रेडिट होगा। पूरा करने के अंतर जो है वह स्नातक डिग्री आपको पूरा मिलेगा। तो इसमें आप समझ गए होंगे जो मैं अभी आपको बताया हूँ। आपका जो एग्ज़ाम लिया जाएगा नया पैटर्न के तहत वह सेमेस्टर वाइज लिया जाएगा। जो मैंने बताया चार वर्ष का हो गया तो प्रथम सेमेस्टर में दो पेपर लिया जाएगा, सेकंड सेमेस्टर में भी चार पेपर लिया जाए, दो पेपर लिया जाएगा और तीन तीसरा सेमेस्टर जो होगा उसमें भी आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा और चौथा सेमेस्टर में भी लिया जाएगा। तो कुल मिला के सेमेस्टर वाइज आपका Exam Pattern हो गया, जो अभी मैंने बताया, जो कि चार वर्ष का हो गया। तो चार वर्ष का मैंने अभी आपको बता भी दिया यह यह जो पैटर्न है वह अब लागू हो गया है, जो मैंने अभी आपको बताया है। और वीडियो अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ आगे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।